हेलो फ्रेंड्स, तो आज की जो वीडियो है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारी एक सब्सक्राइबर हैं जो कि कनाडा में रहती हैं, उनका नाम है मंजीत कौर। उन्होंने मुझे बार बार फ़ोन करके एक ही बात बोली है कि सर मैं बहुत कोशिश करती हूँ लेकिन फिर भी मेरी बार बार पैंट में एक ही प्रॉब्लम आती है, और वो प्रॉब्लम ये है कि साइड का जो कट है यानी साइड की जो सिलाई होती है वो आगे की तरफ आ जाती है, आसन की तरफ से बीच में से पैंट उठ जाती है। ये कौन से ऐसे कारण जिनकी वजह से हमारी पैंट में प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो को अगर आप एक बार पूरा देख लोगे, क्योंकि एक एक चीज़ को मैं बारीकी से बताने जा रहा हूँ, ऐसे कौन कौन से मुख्य तीन कारण हैं जिसकी वजह से पैंट आपकी ख़राब हो जाती है। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जब भी आपने पैंट की कटिंग करनी है, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये जो पैंट का कपड़ा है ये है टोटल सवा दो मीटर। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो, इसमें दो तय ऊपर ये है और दो तय ऊपर ये है, टोटल सवा दो मीटर कपड़ा है। आमतौर पे जो पैंट होती है दो मीटर या फिर किसी की लंबाई ज़्यादा हो तो सवा दो मीटर कपड़ा लगता है। सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है Pant Cutting में वो होता है मेज़रमेंट। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये है मेरे पास मेज़रमेंट। केवल पाँच ही मेज़रमेंट की ज़रूरत होती है पैंट में जब आप पैंट की कटिंग करते हो। पहला नाप होता है लंबाई, इसकी जो लंबाई वो है थर्टी सिक्स, ठीक है, क्योंकि पैंट की लंबाई दो तरीके की होती है, एक होती है एंकल लेंथ, एक होती है फ्लोर लेंथ। तो ये जो पैंट है यह है एंकल लेंथ, यानी कि जो पैर की जो एड़ी होती है उससे ऊपर जो हड्डी होती है उसे बोलते हैं एंकल। ये एंकल लेंथ है थर्टी सिक्स। कमर का जो नाप है वो है तीस इंच। उसके बाद चाहिए हमें हिप साइज, हिप साइज का नाप है थर्टी फोर। इसकी जो जांघ यानी कि जो थाइज़ है, थाइज़ का जो नाप है वो है ट्वेंटी वन। और मोहरी, मोहरी का जो नाप है बारह। तो कुल मिला के पांच मेजरमेंट की आपको ज़रूरत होती है। पांचों मेजरमेंट मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं। अब इसके बाद कपड़े को आपको बिछाना कैसे है, ठीक है, एक एक चीज़ को बारीकी से बताऊंगा। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी बन जाए, लेकिन एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगी, आपकी पैंट कभी ख़राब नहीं होगी। कपड़े को सबसे पहले देखिए, ये कपड़े का सीधा वाला हिस्सा है। जब भी आपने पैंट की कटिंग करनी है, आपको जो मार्किंग करनी है, आपको कपड़े के अपोजिट साइड यानी कि जिधर से कपड़ा उल्टा साइड है उधर से आपको उसमें मार्किंग करनी है। और कपड़े को बिछाना कैसे है ये देखिए, ये पूरा कपड़ा मैंने खोल लिया है। पैंट की जब आपको कटिंग करनी है, सबसे पहले आपको पैंट के आगे वाले पल्ले की कटिंग करनी है। और कटिंग करते समय आपको ये जो किनारी वाले हिस्से होते हैं ना, ये वाले किनारी वाले हिस्से आपको अपनी तरफ रखने, जैसे इसको मैंने अपनी तरफ रख लिया और सीधा हिस्सा अंदर की तरफ है और अपोजिट साइड यानी कि जो उल्टा साइड है वो उसका बाहर की तरफ रख लिया। कपड़े को पहले मैं अच्छी तरह से सेट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से इसमें मार्किंग करनी है। कपड़े को मैंने अच्छी तरह से बिछा लिया है, ये देखिए। अब सबसे पहले जो सबसे बड़ी स्टार्टिंग जिसे आप बोल सकते हो या फिर जो आप प्रॉब्लम बोल सकते हो कहाँ से हो जाती है शुरू, वो शुरुआत हो जाती है नीचे से। तो ये देखिए, क्योंकि जब भी आप पैंट की कटिंग करते हो तो बिगिनर्स क्या गलती करते हैं, जब नीचे की तरफ ये निशान लगाते हैं ना, सीधा ये वाला निशान, ठीक है, एक निशान तो बिल्कुल सीधा लगाना है क्योंकि कपड़ा कहीं से छोटा है बड़ा है, उसको काट के आपको बिल्कुल बराबर कर लेना है इस प्रकार से। देखिए ये मैंने निशान लगाया था कपड़े को बिल्कुल बराबर करने के लिए इस प्रकार से, ठीक है। अब जब आपने Pant Cutting करनी है तो सबसे पहले एक नीचे निशान लगता है, क्योंकि नीचे से जब आप पैंट को फोल्ड करते हो तो उसको फोल्ड करने के लिए दो या ढाई इंच आप नीचे कपड़ा रखते हो। तो इस निशान को लगाने से पहले आपको क्या करना है, कपड़े को बिल्कुल सीधा कर लेना, जैसे मैंने कर लिया। उसके बाद आपको इस स्केल को ना बिल्कुल सीधा लाइन ड्रॉ नहीं करना, इधर से आपको कम से कम आधा इंच ऊपर रखना है, ये देखिए इस प्रकार से। अब आप ये सोचोगे कि इधर से आधा इंच या फिर पौना इंच आपको ऊपर क्यों रखना है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या होता है वो मैं आपको प्रैक्टिकली पैंट पे ही समझाऊंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये हमारे पड़ोसी हैं और इन्होंने जो पैंट पहन रखी है ना, इन्होंने खुद ही बनाई है और इन्होंने जो गलती करी है ना, ये देखिए मैं प्रैक्टिकली आपको एक एक चीज़ बता रहा हूँ। आप ये देख रहे हो जो साइड का ये जो कट है ना, ये कपड़ा इधर से उठ रहा है और ये कट भी आगे क्यों आ रहा है। तो फिलहाल जो हमारा फोकस है वो ये रहेगा कि इन्होंने जो नीचे से बिल्कुल सीधा उसको फोल्ड कर रखा है और ये जो कट है ना, ये थोड़ा सा खिंचाव मार रहा है, ये बस यही कारण है क्योंकि इन्होंने बिल्कुल सीधा नीचे से कट कर दिया है। आपको सीधा कट नहीं करना। आप वापस चलते हैं काउंटर पर। तो फ्रेंड्स मैं समझता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि इसको आपने सीधा नहीं लेना, इस प्रकार से थोड़ा सा इधर से आपको जो है अपनी साइड से इसको थोड़ा सा आधा से पौना इंच ऊपर रखते इस प्रकार से निशान लगाना है। और इसके बाद फिर आपको नीचे से फोल्ड करने के लिए अगर आप ढाई इंच रखना चाहते हो तो ढाई इंच पे निशान लगा लो, अगर दो इंच रखना चाहते हो तो दो इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगा लेना है। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया नीचे का काम। अब चलते हैं इसकी लंबाई की ओर। तो लंबाई का निशान आपको कैसे लगाना है, टोटल जो लंबाई है वो है थर्टी सिक्स, छत्तीस है। तो इस निशान से आपको 36 की जगह एक इंच कम करते हुए निशान लगाना है, वो आपको लगाना है 35 इंच पर। अब आप ये सोचोगे कि एक इंच कम क्यों किया, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें ऊपर लगेगी बेल्ट, और बेल्ट जो होती है लगभग वो डेढ़ इंच चौड़ी होती है। तो डेढ़ इंच की जो बेल्ट है इसमें कंप्लीट हो जाएगी, आधा इंच इधर से भी दब जाएगा जब सिलाई लगेगी तो कंप्लीट आपकी 36 इंच लंबाई बनेगी। तो जो भी पैंट की लंबाई हो उसमें से आपको एक इंच लंबाई कम करनी है। लंबाई थी 36, तो मैंने इसमें कितने करा है, इसको करा मैंने 35 यानी 35। अब ये जो 35 की जो लंबाई है इसको बिल्कुल सीधा आपने इस प्रकार से लाइन खींचनी है। तो लंबाई का सीन क्लियर हो गया। अब आते हैं दोस्तों कमर पर, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप सारे नाप ये जो है चलते हैं। लंबाई के बाद आएंगे कमर पर। कमर कितनी है, 30। अब आपको क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज़ और होती है इसमें, ये देखिए जो किनारी होती है ना, ये वाली किनारी, इस किनारी को आपने साइड में रखना है, क्योंकि किनारी से भी जो है कपड़े में साइड में खिंचाव आता है। तो किनारी वाले कपड़े को पहले ही आपने इस प्रकार से लाइन ड्रॉ कर लें ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो अगर आप बिगिनर हो तो। ये देखिए क्योंकि किनारे वाले कपड़े को हमें बिल्कुल अलग कट कर लेना है। अब ये जो मैंने लाइन ड्रॉ करी है, इस लाइन से आपको उस तरफ सारी मार्किंग करनी है। लंबाई के बाद आता है कमर, कमर है तीस, तो तीस का आपको करना है एक चौथाई। तीस का आधा कितना होता है? तीस का आधा होता है पंद्रह, और पंद्रह का आधा कितना होता है? साढ़े सात। तो आपको साढ़े सात पे यहाँ पर निशान लगाना है, ये देखें, ठीक है, ये हो गया आपकी कमर। और इसके अलावा पैंट में आगे की तरफ ना यहाँ पर डार्ट्स लगाई जाती हैं, तो डार्ट्स के लिए आपको मार्जिन कितना लेना है? आपको लेना है डेढ़ इंच का मार्जिन। ये डेढ़ इंच मैंने ले लिया डार्ट्स के लिए। और जब पैंट की हम सिलाई करते हैं, आपस में चारों पल्ले जोड़ते हैं, तो उसके लिए जो आपको मार्जिन चाहिए एक इंच उसके लिए मार्जिन चाहिए। ये देखिए इस प्रकार से मैं दोबारा क्लियर कर देता हूँ। कमर का चौथा हिस्सा करा साढ़े सात, डेढ़ इंच प्लेट्स के लिए और एक इंच मार्जिन के लिए। अब ये जो मैंने निशान लगाया ना ये वाला, अब इस निशान से आपको नीचे की तरफ एक इंच पे एक निशान और लगाना है। ये देखिए, क्योंकि यहाँ से भी जो हम कटिंग करते हैं ना, इसको सीधा नहीं करते, इसको हमने इस प्रकार से, ये देखिए इस लाइन को ड्रॉ करना है, थोड़ा नीचे की तरफ झुकाव देखकर आपने कटिंग करनी है। ये एक फार्मूला होता है, अगर आप सीधी कटिंग करोगे तो भी आपकी पैंट ऊपर की तरफ उठेगी और जो क्रोच एरिया उसमें खिंचाव आएगा। अब इसके बाद दोस्तों ये जो निशान है ना, जो मैंने एक इंच नीचे करा है, अब यहाँ पे जो मैंने लाइन खींची है, इस लाइन से ही अब आपको क्रोच एरिया को निकालना है। अब क्रोच एरिया को निकालने का तरीका क्या है, हिप साइज कितना है चौंतीस, तो चौंतीस का भी अब आपको एक चौथाई करना है। चौंतीस का आधा कितना होता है सत्रह, और सत्रह का आधा कितना होता है, सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। तो यहाँ से आपको इस प्रकार से देखिए एक इंच ऊपर करना है। ये देखिए ये जो निशान है ना, इस निशान से एक इंच ऊपर निकाल इंची टेप को, क्योंकि बेल्ट भी लगेगी ना, तो एक इंच ऊपर निकाल के साढ़े आठ पे निशान लगाना है। ये साढ़े आठ, ठीक है, हिप का चौथा हिस्सा, और इसमें आपको दो इंच प्लस कर लेना है इस प्रकार से। और ये जो मैंने निशान लगाया ना नीचे वाला, इस निशान पर आपने इस प्रकार से सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। ये देखिए, तो कितना काम हो चुका है हमारा, लंबाई हो गई, कमर हो गया और क्रोच एरिया निकल गया है। बिल्कुल सिंपल फार्मूला है क्रोच एरिया निकालने का। हिप का चौथा हिस्सा करने के बाद आपको दो इंच प्लस करना है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी थाइज की। थाइज इसकी कितनी है, ट्वेंटी वन, यानी कि इक्कीस इंच। अब इक्कीस इंच जो थाइज है इसका आपको करना है आधा। इक्कीस का आधा कितना होता है, साढ़े दस। तो ये जो लाइन है ना ये वाली, इस लाइन से आपको साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए ये हो गया साढ़े दस इंच, ठीक है, थाइस यानी कि इक्कीस इंच थाइस, ठीक है। अब जितना यहाँ से है ना, कितना है टोटल यहाँ से साढ़े दस, इसी प्रकार से नीचे आ जाओ, साढ़े दस पे आपको यहाँ पर निशान लगाना है। ये देखिए अब इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट काम वो क्या है कि पैंट की जो शेप दी जाती है, मोहरी की शेप दी जाती है। अब जितना यहाँ से साढ़े दस है उतना ही साढ़े दस यहाँ पे मैंने क्यों लगाया, क्योंकि इसके अनुसार ही नीचे से जो इसका जो सेंटर पॉइंट है वो निकलेगा। तो साढ़े दस का आधा कितना होता है, साढ़े दस का आधा होता है सवा पाँच। ये सवा पाँच पे बिल्कुल सेंटर बन रहा है इसका। अब इस सेंटर पॉइंट से आपको मोहरी निकालनी है, क्योंकि मोहरी इसकी बारह है तो हमें टोटल यहाँ से कितना चाहिए, छः चाहिए। तो तीन इंच इधर और तीन इंच इधर, टोटल कितना हो गया, ये हो गया बारह इंच। तो ये हो गई आपकी मोहरी। अब इन निशानों को आपने ऊपर वाले निशानों से मिलाना है। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो होनी चाहिए आपके पास शेप पट्टी। ये देखिए, इस प्रकार की शेप पट्टी आपको लेनी है और यहाँ पर इस शेप पट्टी को रखना है और यहाँ पर इस प्रकार से इसको मिला लेना है। ठीक है, ये इसको मैंने यहाँ पे मिला दिया। अब इसी प्रकार से शेप पट्टी को इधर रखना है आपने और इस जगह पे आपको रखकर इसे इस प्रकार से मिलाना है। ठीक है, अब फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज़ आपको और याद रखनी है, ये जो निशान लगते हैं ना ये वाले, इस निशान को बिल्कुल सीधा नीचे नहीं लेके जाना, इस प्रकार से लेकर तो सीधा जाना है, लेकिन इसको हल्का सा आपने इस तरफ से बाहर की तरफ घुमाना है, इस प्रकार लगभग दोनों तरफ से आधा आधा इंच इसको बाहर की तरफ निकलना है। क्योंकि फ्रेंड्स जब आप पैंट को नीचे से फोल्ड करते हो ना, सिलाई लगाते हो, तो कहीं से कपड़ा छोटा बड़ा हो जाता है, कन्फ्यूजन हो जाता है, दिक्कत हो जाती है। तो अगर इस प्रकार से सिलाई आप थोड़ी सी इसको बाहर की तरफ करोगे तो नीचे से जो आप इसको फोल्ड करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब फ्रेंड्स आते हैं इस जगह पर, यानी कि इसका जो क्रोच एरिया है इसकी गोलाई कैसे करनी है। तो यहाँ पर जो आपकी थाइज़ है ना, यहाँ पर साढ़े दस पर, अब इस थाइज़ वाली जगह से आपको अंदर की तरफ निशान लगाना है दो इंच, ये वाला अंदर की तरफ दो इंच निशान लगाना है और इस निशान को आपने ऊपर वाले निशान से मिलाना है इस, इस तरह से देखें, इसको मैंने मिला दिया और यहाँ पर एक छोटा सा एरो का निशान बनाते हुए इसकी आपको देनी है गोलाई इस प्रकार से। ठीक है, जितनी ज़्यादा आप गोलाई दोगे उतना ही बढ़िया रहेगा, आसन में खिंचाव नहीं आएगा। ठीक है, और इस प्रकार से आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसकी कमर जो है तीस इंच है ना, तो इसकी जो फ्रंट वाला पार्ट उसकी मैंने पूरी मार्किंग कर ली है। अब मार्किंग करने के बाद हम इसकी करेंगे कटिंग। तो कटिंग की शुरुआत देखो मैं नीचे से कर लेता हूँ। ठीक है, ये नीचे से मैंने यहाँ से कटिंग करी, इसको सीधा नहीं काटना, इसको हल्का सा घुमाव देते इस प्रकार से कटिंग करनी है। किनारे वाले हिस्से को पूरा अलग करना है, क्योंकि किनारे वाला जो हिस्सा होता है ये खिंचाव का कारण बनता है। किनारे को कभी भी बीच में आपने नहीं लेना। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है पैंट के फ्रंट वाले पार्ट। ठीक है, अब आपको इसकी करनी है बैक वाले पोर्शन की कटिंग। तो इसको पहले इस प्रकार से फोल्ड करके रख लेते हैं साइड में। अब बैक वाले पोर्शन की कटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, अब इस कपड़े को, ठीक है, आपने ऐसे के ऐसे नीचे की तरफ सरका लेना है। ये देखें, इसको ऐसे के ऐसे सरका लिया मैंने, किनारे वाले हिस्से अपनी तरफ ही होंगे। अब बैक वाले पोर्शन की कटिंग करते समय आपको क्या करना है, इसको मैं अलग कर लेता हूँ थोड़ा सा ऐसे। ये देखिए, इसको आपने ऐसे के ऐसे इसके ऊपर रख लेना है, क्योंकि जो सारा का सारा काम होता है ना वो फ्रंट वाले पार्ट में ही ज़्यादा मेन मार्किंग की जाती है, बैक में ज़्यादा कुछ स्पेशल काम नहीं होता। केवल दो तीन बातों का ही आपको ध्यान रखना है। ये देखिए, अब फ्रंट वाले पार्ट को भी मैंने इसको ऐसे कैसे सेट कर लिया है। इसको सेट करते समय आपको एक चीज़ की सावधानी बरतनी, इसको आप ऐसा ना करें कि गलती से जैसे आप सोचें कि इसको मैं ऐसे रख दूं। ये देखिए, ये जो किनारी वाली जो शेप है ना, ऐसे नहीं आएगी, जैसे कि जैसे ये थी ना ऐसे के ऐसे ही इसको रखना है। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा सारा का सारा कटेगा, प्रॉपर शेप में इसको रखना है, ठीक है। अब आपको कौन कौन सी सावधानी बरतनी है, ये देखिए, बिल्कुल सिंपल फार्मूला है, बिल्कुल सिंपल। ये जो निशान है क्रोचेरी का, इसको आगे बढ़ा दो, ठीक है। ये जो मोहरी का निशान है इसको आगे बढ़ा दो, ठीक है। कितना आगे बढ़ाना है, मात्र दो इंच। ये देखिए, दो इंच इधर से और दो इंच इधर से। इन दोनों निशानों को आपस में आपको मिलाना किससे, शेप पट्टी से। ये देखें इस प्रकार से, ये देखिए दो दो इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है और इस निशान को इस प्रकार से थोड़ा सा टेढ़ा लेकर जाना है, सीधा नहीं करना, ठीक है। और इधर से भी इसको टेढ़ा ही रखना है, ठीक है। ये तो हो गया नीचे का काम। अब आते हैं ऊपर की तरफ। जब फ्रंट वाले पार्ट की मैंने कटिंग करी थी, ठीक है, तो आपको याद होगा कि यहाँ से जो बिल्कुल सीधा था मैंने एक इंच डाउन किया था, लेकिन जब आप बैक वाले पोर्शन की कटिंग करो तो इस जगह से जहाँ से आपने एक इंच डाउन किया था इसको ऊपर चढ़ा दो दो इंच, और आपको इसको ऊपर दो इंच चढ़ाकर ही कटिंग करनी है। कटिंग क्यों करनी है वो भी मैं आपको क्लियर करूँगा। पहले इसको मैं मार्किंग कर लेता हूँ। ये देखें, ये मैंने मार्किंग कर ली। फ्रेंड्स, होता ऐसा है कि जो बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा होता है, चाहे लेडीज़ हो चाहे जेंट्स हो, अगर आप इसकी बिल्कुल सीधी कटिंग करोगे तो पैंट की फिटिंग कभी भी नहीं आएगी प्रॉपर। और वैसे भी जो बैक साइड होता है, चाहे लेडीज़ हो चाहे जेंट्स हो, लेडीज़ का थोड़ा ज़्यादा हैवी होता है, तो उस वजह से इसको हम ज़्यादा ऊपर की तरफ चढ़ाते हैं, क्योंकि उससे क्या है कि आसन में खिंचाव नहीं आता, ठीक है, उठने बैठने में प्रॉब्लम नहीं आती। और ये एक बेस्ट फार्मूला है जिससे कि आपकी पैंट में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब भी कटिंग करो, फ्रंट वाले पार्ट को एक इंच डाउन करना है, बैक वाले पार्ट को आपने ऊपर दो इंच बढ़ाकर कटिंग इसकी करनी है। एक नॉर्मल पैंट में जब आप कटिंग करते हो तो बिल्कुल ऐसा ही करना है, लेकिन अगर आप एक हैवी साइज की पैंट की कटिंग कर रहे हो तो उसमें आपको ऐसा नहीं करना। उस सब्जेक्ट पे भी मैंने एक वीडियो बना रखी है कि हैवी साइज पैंट की कटिंग कैसे करनी है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, दो इंच इधर से बढ़ाया, दो इंच इधर से बढ़ाया, दो इंच इधर से बढ़ाया। अब सेम इसी प्रकार से ये देखिए, ये बिल्कुल बराबर है, तो यहाँ से भी आपको दो इंच आगे लेके जाना है। ये देखिए, बिल्कुल ईजी फार्मूला है। और ये जो दो इंच मैंने यहाँ से बढ़ाया है, इसको आपने नीचे जाके इसमें मिला लेना है, ये देखिए, ठीक है। और यहाँ पर आपको इस प्रकार से गुलाई देनी है, बस इतना ही काम करना है। और बैक वाले पोर्शन की भी सारी की सारी मार्किंग आपकी हो चुकी है। अब इसकी हम करेंगे कटिंग। कटिंग की शुरुआत करूंगा मैं नीचे से, देखें।
तो फ्रेंड्स, पैंट की कटिंग हमारी हो चुकी है और जिस तरीके से पैंट की कटिंग मैंने करी है, इस तरीके से इसमें आपको मियानी लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ से मैंने जो गोलाई अच्छी करी है, अगर आप गोलाई कम करते हो तो आपको मियानी लगाने की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि आसन में खिंचाव आता है। ज़्यादा गोल करोगे तो आपके आसन में खिंचाव नहीं आएगा। पीछे के पार्ट आपको दो दो इंच बढ़ा के रखने हैं। एक एक चीज़ को मैंने बारीकी से एक्सप्लेन किया है। रही बात इसकी सिलाई की, तो फ्रेंड्स सिलाई की जो वीडियो है ऑलरेडी मैंने बना रखी है कि लेडीज़ पैंट की सिलाई कैसे की जाती है। उस वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल पर जाकर सर्च कर सकते हो कि लेडीज़ पैंट की सिलाई कैसे की जाती है, आपको वीडियो मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स यही था मेरा आज की वीडियो का ट्यूटोरियल। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो, अगर आपके कोई डाउट्स रह गए हों तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, कमेंट में मैं आपके जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।